ग्रेज वेलकम स्टूडेंट्स. तो आज से हम हमारा एक न्यू कोर्स है दैट इज़ complex analysis, वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। और बेसिकली जो ये कोर्स है वो bsc स्टूडेंट्स या bsc जिन्होंने ऑनर्स में bsc की हुई है उनके लिए है, और msc में ये हमारे पास होता ही है। और इसके अलावा जो ये btech के स्टूडेंट्स हैं उनको भी complex analysis जो होता है वो सिखाया जाता है। तो बेसिकली जो ये सिलेबस है वो हमारे पास bsc, msc और btech स्टूडेंट्स के लिए वो ऑलमोस्ट जो है वो सेम रहता है। तो देखिए, तो इस लेक्चर में हम, अ, सबसे पहले ये बात करते हैं कि हम कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनको कवर करेंगे, और साथ ही में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है तो उसको भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ठीक, तो बेसिकली जो है हम ये 15 टॉपिक्स हैं, अ, जो हम, अ, स्टडी करेंगे, और वन बाय वन जो है मैं आपको वो थोड़ा सा, अ, बताता जाऊंगा। ठीक है, और जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि, अ, इन, अ, जो हमारे पास ये complex analysis का कोर्स है इसके रिगार्डिंग जितने भी आपको, अ, नोट्स होंगे, हैंड रिटन नोट्स होंगे, ठीक है, वो भी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। और जो ये जितने भी नोट्स हैं वो हमारी एक वेबसाइट है, और उस वेबसाइट का नाम है that is W W W dot a site for mathematics dot in. इस वेबसाइट पर आपको जितने भी हमारे पास ये हैंड रिटन नोट्स हैं वो सभी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक, और जितने भी ये नोट्स होंगे उनका लिंक जो है वो आपको, अ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा इस वेबसाइट पर आपके पास, अ, दूसरे भी स्टडी मटेरियल, जैसे आपको कोई complex analysis या किसी भी और सब्जेक्ट्स की बुक्स लेनी है दैट इज़ हायर मैथमेटिक्स की, वो भी अवेलेबल हैं। और इसके अलावा जितने भी हम hand written, अ, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वो आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगा। तो अब हम बात करते हैं हमारे, अ, कौन-कौन से हम टॉपिक्स हैं उनको कवर करेंगे हमारे इस complex analysis के कोर्स में। ठीक, तो सबसे पहले क्या है, न, हमारा फर्स्ट टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा रीजन्स इन कम्प्लेक्स प्लेन। मतलब हमको complex analysis को पढ़ने के लिए बेसिकली कुछ, अ, डेफिनेशंस की जरूरत पड़ेगी। दैट इज़ वो बेसिक डेफिनेशंस हमारे पास क्या होंगी, open set, close set, neighbourhood of a point, connected set and सबसे इंपॉर्टेंट डोमेन। कि डोमेन में बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन रहेगी। और हमको क्या है, कुछ रीजन को, रीजन जो होते हैं हमारे पास उनको ड्रॉ करना पड़ता है complex analysis में। तो वो कैसे ड्रॉ करते हैं वो सब कुछ आपको जो है हमारे इस टॉपिक में मिलेगा। इसमें हम यही सबसे पहले हम यही काम करने वाले हैं।
उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारे पास फंक्शंस ऑफ कम्प्लेक्स वेरिएबल, ठीक है। तो कम्प्लेक्स वेरिएबल जो हमारे पास फंक्शंस होते हैं उनको हम कैसे डिफाइन करते हैं किसी कम्प्लेक्स प्लेन में, और कुछ हम इनमें इंपॉर्टेंट फंक्शन को बताएंगे कि जिनके बारे में हमको थ्रू आउट उन्हीं फंक्शंस पर जो है हमको बात करनी पड़ेगी। जो कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं उनके बारे में हम देखेंगे। उसके बाद जितने भी ये हमारे पास फंक्शंस होंगे उन सभी की हम लिमिट्स, कॉन्टिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी के ऊपर बात करेंगे कि कैसे हम उनको लिमिट, कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी उनकी डिफाइन करते हैं कम्प्लेक्स प्लेन में और कैसे उनको प्रूव करते हैं। और उसके अलावा हमारे पास एक अगला टॉपिक होगा दैट इज़ एलिमेंट्री फंक्शंस। जो ये एलिमेंट्री फंक्शंस का टॉपिक होगा इसमें हम बेसिकली क्या करेंगे, कुछ जैसे हमारे पास रियल में ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं, एक्सपोनेंशियल फंक्शन और लॉगरिथमिक फंक्शन होते हैं। अब उनको हम क्या करेंगे, कम्प्लेक्स में कैसे डिफाइन करेंगे, that is sine z, cos z, e raise to power z, sine hyperbolic, cos hyperbolic, ठीक। जो जितने भी ये फंक्शंस हैं कम्प्लेक्स में हम इसको किस तरह से डिफाइंड करते हैं और उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, दैट इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो कैसे डिफाइन करते हैं और उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, और जो ये कम्प्लेक्स हम फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं इनकी रियल फंक्शन जो हम साइन एक्स कोस एक्स लेते हैं उनसे इनकी प्रॉपर्टीज़ डिफर कैसे हैं, दैट इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक। तो ये सब बातें हम एलिमेंट्री फंक्शंस में कवर करेंगे। एंड उसके बाद दैट इज़ सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो रहता है जो थ्रू आउट हमारे पास इसके बाद complex analysis में चलेगा, that is analytic functions. Analytic functions क्या होते हैं, ठीक है, इनको कैसे हम प्रूव करते हैं कि कोई फंक्शन किसी डोमेन पे एनालिटिक फंक्शन है या नहीं है, ठीक है। तो ये सब कुछ हम एनालिटिक फंक्शन में पढ़ेंगे। उसके बाद नया टॉपिक आता है हमारे पास, अगला टॉपिक है दैट इज़ पावर सीरीज़. जैसे हम रियल एनालिसिस में पावर सीरीज़ डिफाइन करते हैं, उसकी कन्वर्जेंस डिफाइन करते हैं, उसका रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस डिफाइन करते हैं, उसी तरह से हम complex function complex power series को भी डिफाइन करेंगे और देखेंगे कि कैसे हम उसका रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जो होता है वो डिफाइन करते हैं। और उसके बाद दैट इज़ सबसे इंपॉर्टेंट कि जितने भी हमारे पास एनालिटिक फंक्शंस होते हैं उनको हम पावर सीरीज़ में एक्सप्रेस कर सकते हैं। That is the most important concept है जो उसके ऊपर हम बात करेंगे। एंड अनदर इज़ हमारे पास आती है कम्प्लेक्स इंटीग्रेशन। जैसे हम रियल वैल्यूड फंक्शंस की इंटीग्रेशन करते हैं, अब हम कम्प्लेक्स वैल्यू फंक्शन की इंटीग्रेशन को कैसे डिफाइंड करेंगे और कैसे उसको इवेल्युएट करेंगे इंटेग्रल्स को, ठीक, वो देखेंगे। और एक सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम रहती है हमारे पास, that is the Cauchy's theorem, जिसकी हेल्प से हम कुछ पर्टिकुलर टाइप के इंटेग्रल्स हैं वो फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आती हैं एप्लीकेशंस ऑफ कॉचीज थ्योरम। जो कॉचीज थ्योरम पढ़ेंगे उसकी कुछ एप्लीकेशंस आएंगी इसमें, ठीक, जो कि हमको जो हमारे पास कम्प्लेक्स फंक्शंस होंगे उनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में पता करने में, फाइंड आउट करने में उनकी प्रॉपर्टीज़, उनका बिहेवियर कैसा होगा, हेल्प करेगा, उनके इंटेग्रल्स में किस तरह से हमको यूज़ करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो ये कम्प्लेक्स इंटीग्रेशन हम करते हैं, इसकी हेल्प से हम रियल इंटेग्रल्स भी फाइंड आउट कर सकते हैं ईजिली। कुछ ऐसे इंटेग्रल्स हैं जो रियल में थोड़ा डिफिकल्टी से निकलते हैं, बट कम्प्लेक्स की हेल्प से हम उसको ईजिली फाइंड आउट करेंगे, वो भी हम कम्प्लेक्स इंटेग्रल्स की हेल्प से करेंगे, ठीक। उसके बाद आती हैं सिंगुलैरिटीज़, मीन्स किन किन पॉइंट्स पे हमारे पास एनालिटिक फंक्शन जो है, जो जो फंक्शन कम्प्लेक्स फंक्शन है, किन जिन पॉइंट्स पे वो एनालिटिक नहीं होता, ठीक, उनको बोलते हैं हम सिंगुलैरिटीज़। तो उनको सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे और फिर उसके बाद इनकी प्रॉपर्टीज़ को डिफाइन करेंगे, ठीक, सिंगुलैरिटीज़ की, फंक्शंस की। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक आता है that is the Laurent series. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, that is the Laurent series की, ठीक है, कि जो फंक्शंस हमारे पास जिनकी सिंगुलैरिटीज़ होती हैं उनकी हम पावर सीरीज़ तो निकाल नहीं सकते, बट उनको हम लॉरेंट सीरीज़ में एक्सप्रेस कर सकते हैं। ये पूरा का पूरा एक कॉन्सेप्ट है, कैसे लॉरेंट सीरीज़ को डिफाइन करते हैं हम, ठीक है, और कैसे हम इसको with the help of singularities कैसे रिलेट करेंगे कॉन्सेप्ट को। उसके बाद हमारे पास एक रेजिड्यू थ्योरम आ जाती है, ठीक है, जिनमें हम पोल जो हमारे पास होता है, ठीक है, रेजिड्यू, ये सब कुछ करेंगे हम। उसके बाद दैट इज़ हम मोस्ट इंपॉर्टेंट करेंगे, that is the entire function and important theorem. Entire function के बारे में पढ़ेंगे एंड उनके रिलेटेड हमारे पास कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम्स होती हैं, कुछ दैट इज़ अ लाइवली थ्योरम है हमारे पास, एक पिकार्ड्स थ्योरम होती है, दैट इज़ इसके बाद हमारे पास श्वार्ट्ज लेमा वगैरह, जो भी ये इनक्वालिटीज़ होती हैं या भी होता है, ठीक है, कोची इनक्वालिटी होती है, ये सब कुछ हम पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे कॉन्फॉर्मल मैपिंग्स, ठीक है, कि कॉन्फॉर्मल मैपिंग्स क्या होती हैं, कौन कौन सी मैपिंग्स को अगर हमको किसी को कन्फॉर्मल प्रूफ करना है, ठीक है, और इनकी अगर कोई मैपिंग कन्फॉर्मल हो जाती है तो उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ठीक है, ये भी सब हम पढ़ेंगे। उसके बाद आता है रेमिन मैपिंग थ्योरम, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम होती है, ठीक है, इसको भी करेंगे। और उसके बाद जो हमारा लास्ट टॉपिक होगा वो होगा एनालिटिक कॉन्टिन्यूशन, ठीक। तो बेसिकली जो हमारे पास ये कम्प्लेक्स एनालिसिस का कोर्स होगा उसमें हम ये टॉपिक्स हैं वो कवर करेंगे, और जितने भी इसके रिलेटेड आपको स्टडी मटेरियल होंगे कंप्लीट वो आपको हमारी इस वेबसाइट पर मिलेगा। जो वीडियो होगा, जो भी हम वीडियो लेक्चर करेंगे उसके आपको नोट्स और प्रैक्टिस क्वेश्चन जो भी होंगे, ठीक है, वो उस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में हम एक लिंक मिलेगा, ठीक है, उस लिंक के थ्रू आप वो असेस कर सकते हैं इस साइट पर जाकर। सभी कंटेंट है जो फ्री रहेगा, ठीक। और साथ ही में आपको जितने भी प्रैक्टिस क्वेश्चन की ज़रूरत पड़ेगी शीट्स की, ठीक है, वो भी हम सब कुछ इस कोर्सेज में करने वाले हैं। ओके, तो इस कोर्सेज़ में आपको सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। और तो इसलिए जितना हो सकता है हमारे कोर्सेज़ को जो नीडी स्टूडेंट्स हैं उनके साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ उनको शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर हमसे पूछ सकते हैं।